जीवन तो चुनौतियों से भरपूर है, लेकिन मेन चीज़ है कि हमारे शास्त्रीय नृत्य जगत में, शास्त्रीय संगीत और नृत्य सभी जितने भी, कि गुरु से तो आप देखते हैं क्योंकि वो गुरु तो आपको बनाता है, वो आपको पूरे, लेकिन उससे आगे हमारे जो भारतीय पद्धति है कि उसमें कि आगे आपके अंदर भी तो कुछ अपनी ऊर्जा है, अपनी कुछ सोच है, तो उसको जो आपने सीखा है उसको उसमें कैसे ढाल करके आप पेश करते हैं। और वो और यही आ, आ, कारण है कि हमारे यहाँ भारत में हम बहुत ही आ, इस पर जोर देते हैं, हर एक आ, वो स्कल्पचर हो, पेंटिंग हो, संगीत हो या नृत्य हो, सभी कि आपके अपनी, आपने कैसे सोचा वो नृत्य और आपने शिक्षा तो ग्रहण की, लेकिन आपकी भी सोच तो उसमें है। आपने गुरु की बात कही, जब मेरे गुरु यंग थे उस समय उनके भी तो पूर्वज थे जो दिग्गज लोग थे, वो भी थे। शंभू महाराज जी उस समय थे, लच्छू महाराज जी थे, सभी लोग थे, आ, सितारा दीदी भी थी। तो फिर लेकिन उसमें उन्होंने अपना भी, क्योंकि उनकी अपनी एक अलग सोचने का ढंग है, उनकी अपना एक अलग उनकी खुशबू है, तो वो खुशबू लोगों को पसंद आया, उनकी अपनी हुनर और उन्होंने अपना अलग पहचान किया। तो इसी तरह से हर एक आर्टिस्ट जिसकी अपनी खुशबू है, अपना ये है, वो अगर लोगों को पसंद आएगा तो फिर वो अपना पहचान बनेगा, और नहीं आता है अगर उन उस अपनी तो फिर वो तो कुछ सफल हो रहते हैं, कुछ नहीं सफल होते हैं।